हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। भाइयों हम आपको बताने जा रहे हैं एक बहुत ही बड़ी खबर अलवर पंचायत चुनाव 2020 को लेकर। जी हां भाइयों, अलवर में पंच और सरपंचों के जो चुनाव होने वाले थे, जिनके नामांकन भी भर चुके थे, अब वो हो गए हैं रद्द। जी हां भाइयों, सरकार ने जो नामांकन भरने के बाद पूरे सिस्टम को सील कर दिया है और अब एक नई डेट पर होंगे अलवर पंचायत चुनाव। साथ ही जो पंचायत चुनाव के डेट आगे खिसकी है उसकी भी सारी जानकारी हम आपको बताएंगे, अलवर पंचायत से जुड़ी सारी बातें। तो वीडियो अंत तक पूरी देखना। अगर आप जुड़ना चाहते हैं नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना ताकि मैं कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो चलो भाइयों स्टार्ट करते हैं। देखिए भाई, खबर के अनुसार अलवर सरकार ने पंचायत चुनाव में शैक्षणिक योग्यता आठवीं पास तो हटा दी, लेकिन अचानक चुनाव अटकने से सरपंच पद के प्रत्याशियों को और बड़ी परीक्षा पास करनी पड़ेगी। जिन ग्राम पंचायतों में सत्रह जनवरी को चुनाव होने थे और नामांकन भी जमा हो गए थे, वहां सरपंच नेता को आगे की तारीख तक अपने वोटरों को साधे रखना संकट भरा हो गया है। अलवर जिले में दो सौ इकसठ ग्राम पंचायतें हैं जिनके चुनाव अटक चुके हैं। तो भाई प्रदेश भर में संख्या बड़ी है। ऐसे में मौजूदा सरपंच के प्रत्याशियों के सामने यह सबसे बड़ी चुनौती है कि वोटरों को कैसे अपना बनाए रखे। जी हाँ भाई, रोजाना खर्चे से बचने के लिए कुछ ने तो चुनाव कार्यालय बंद ही कर दिए हैं, जैसा कि आप में पिक्स देख रहे हैं। भाई हुआ ऐसा है कि अलवर में जो जो प्रथम चरण के चुनाव होने थे पंच और सरपंचों के सत्रह जनवरी को, उनके नामांकन भी भर गए थे और उनके चुनाव चिन्ह भी आ चुके हैं, लेकिन सरकार ने उसकी डेट आगे खिसका दी है और अभी जो सत्रह सत्रह जनवरी को चुनाव होने थे उनको भाइयों रद्द कर दिया है। तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल आ रही है। बात करते हैं भाई, कुछ ने तो कार्यालय बंद कर दिए। जी हाँ भाई, सरपंच चुनाव जहां अटक गए हैं वहां बहुत से दावेदारों ने तो अपने घर पर जो कार्यालय खोल रखे थे वो बंद कर दिए हैं। खर्चे से बचने का कोई तरीका नजर नहीं आ रहा था, तो सबको लगता है कि अब तक वोटरों को पूरा महत्व दे रहे थे, अब आगे उसी तरह बनाए रखना बड़ी मुश्किल है। जी हाँ भाइयों, जिनके भी नामांकन भरे गए थे उन्होंने अभी तक भी बहुत खर्चा कर दिया था, लेकिन अब डेट अटकने से उन्होंने अपने कार्यालय बंद कर दिए हैं। पूर्व में घोषित पंचायत चुनाव के कार्यक्रम के अनुसार अलवर जिले में सोलह में से आठ पंचायत समितियों के चुनाव प्रभावित हुए हैं। पहले चरण में बानसूर में बयालीस व नीमराना में उनतीस ग्राम पंचायतों के चुनाव अटक गए हैं। इन दोनों जगहों पर पहले चरण में इकहत्तर ग्राम पंचायतों में चुनाव होने थे और दूसरे चरण में मुंडावर में छियालीस, कोट कासिम में छब्बीस, राजगढ़ में तीस व थानागाजी में अड़तीस में चुनाव प्रभावित हुए हैं। तो भाइयों अलवर जिले में नीमराना और बानसूर जगह के चुनाव प्रभावित हुए हैं। यहाँ पर चुनाव अटक गए हैं प्रथम चरण के। कुल एक सौ चालीस ग्राम पंचायतों के चुनाव प्रभावित हुए हैं। जी हाँ भाइयों, इसी तरह तीसरे चरण में लक्ष्मणगढ़ में बाईस, उमरेड में अट्ठाईस और चुनाव अटक गए हैं। इन दोनों जगहों पर पचास ग्राम पंचायतों में चुनाव होने थे। इस तरह जिले में दो सौ इकसठ ग्राम पंचायतों में चुनाव अटक गए हैं। औसतन एक ग्राम पंचायत में छह प्रत्याशी भी माने तो करीब पंद्रह सौ से अधिक सरपंच दावेदारों के लिए बड़ा मुश्किल हो गया है।
जी हाँ भाइयों, लक्ष्मणगढ़ उमरेण में भी चुनाव अटक गए हैं खबर के अनुसार। तो भाई ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, अलवर में प्रथम चरण के पूरे चुनाव अटक चुके हैं, उनके नामांकन भी जब्त कर लिए गए हैं। अब चुनाव 17 जनवरी को नहीं होंगे प्रथम चरण के। तो भाई इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर कर दें फेसबुक व्हाट्सएप सभी जगह, ताकि अलवर के निवासियों तक ये वीडियो पहुंचे, राजस्थान के सभी जनता तक ये वीडियो पहुंचे, इसलिए वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको कोई भी कमेंट हो नीचे कमेंट करके हमें बता दें, ताकि हम आपकी शिकायत पर नई वीडियो बना सके, इसलिए कमेंट जरूर करना। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि मैं अन्य कोई भी नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। तो वीडियो में आज कितना ही भाई, जय हिंद जय भारत।